नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Raj में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को Pawan Series के बहुविकल्पीय प्रश्नों का मॉक टेस्ट कराऊंगा। तो इसके लिए मेरे वीडियो को एंड तक देखिए और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। देखिए पहला क्वेश्चन है, प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं की माध्यिका है। प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं की माध्यिका है। तो देखिए इसमें सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि प्रथम कौन सी पांच अभाज्य संख्याएं होती हैं, तभी आप इस क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन दिया हुआ है सिक्स पॉइंट टू, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ फाइव पॉइंट सिक्स और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ फाइव पॉइंट जीरो और चौथा ऑप्शन दिया हुआ थ्री पॉइंट जीरो। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा फाइव। देखिए प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं कौन कौन सी होती हैं, तो देखिए एक जो है ना तो अभाज्य संख्या होती है और ना तो भाज्य संख्या होती है, इसीलिए देखिए इस टाइप का जो क्वेश्चन है वो गलत होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं, क्योंकि एक को ना तो भाज्य में रखा गया है और ना तो अभाज्य में रखा गया है। उसके बाद दो जो है वो सम संख्या है, तो इसलिए कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हो सकता है कि ये अभाज्य के अंतर्गत ना आती हो, लेकिन जो दो है वो सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है, इसलिए दो को इसमें शामिल करेंगे, यानी कि दो हो जाएगी। उसके बाद फिर देखिए दो के बाद तीन, तीन के बाद फिर पाँच और पाँच के बाद देखिए सात और सात के बाद फिर देखिए ग्यारह हो जाएगी, यानी कि जो नौ है नौ तीन से कट जाएगा, इसलिए ये भाज्य संख्या होगी, अभाज्य संख्या नहीं होगी। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पर माध्यिका ज्ञात करनी है प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं की। तो देखिए ये प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं हो जाएंगी और माध्यिका का मतलब जो बीच की संख्या होती है वही माध्यिका होती है। तो यहाँ पर देखिए बीच में जो है पाँच आ रहा है, तो यही जो है माध्यिका हो जाएगी। देखिए ये सभी संख्याएं जो है आरोही क्रम में लिखी हुई हैं, इसलिए इनको व्यवस्थित करने की ज़रूरत है नहीं। जब ये आरोही और अवरोही क्रम में ना हो, यानी कि जो है मिक्स एक में ही ऐसे लिखी हो, तो उनको क्या करेंगे, पहले व्यवस्थित करेंगे आरोही या अवरोही क्रम में, उसके बाद फिर जो बीच की संख्या होगी वही उसकी माध्यिका होती है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेक थर्टी डिग्री का मान होता है। सेक थर्टी डिग्री का मान होता है। तो देखिए पहला ऑप्शन है under root three by two, दूसरा ऑप्शन है two upon under root three और तीसरा ऑप्शन है one upon under root three और चौथा ऑप्शन है अंडर रूट थ्री। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा two upon under root three. देखिए सेक जो है वो कास का उल्टा होता है और कास थर्टी का जो है मान under root three by two होता है, इसलिए इसको पलट देंगे तो two upon under root three हो जाएगा, यानी कि इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चालीस, Cot theta into sine theta into sec theta का मान होता है। तो देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ इसका काट स्क्वायर थीटा, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ टेन स्क्वायर थीटा, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ वन और चौथा ऑप्शन दिया हुआ कासेक थीटा। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वन। देखिए यहाँ पर cot theta into sine theta into sec theta दिया हुआ है, तो काट को हम क्या करेंगे, कास अपान साइन में चेंज कर लेंगे। तो देखिए cos theta upon sine theta हो जाएगा, ये फार्मूला होता है काट थीटा बराबर, और इंटू में दिया हुआ साइन थीटा, तो यहाँ पर साइन थीटा लिख लेंगे, और फिर इंटू में दिया हुआ सेक थीटा, तो सेक का उल्टा देखिए जो है कास होता है, तो यहाँ पर सेक की जगह पर वन अपान कास थीटा लिख सकते हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पर कास से ये कास कट जाएगा और साइन से ये साइन कट जाएगा, तो इस प्रकार से वन आ जाएगा। तो यहाँ पर इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है साइन सिक्सटी डिग्री का मान होता है, साइन सिक्सटी डिग्री का मान होता है। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है जीरो, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ एक बटे अंडर रूट टू, और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ वन अपान टू, और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है under root three by two. तो देखिए इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए साइन सिक्सटी डिग्री का मान under root three by two होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है साइन थीटा बराबर वन अपान रूट टू हो तो थीटा का मान होगा। साइन थीटा बराबर वन अपान रूट टू हो तो थीटा का मान होगा। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ जीरो डिग्री, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ थर्टी डिग्री, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ पैंतालीस डिग्री और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है नाइन्टी डिग्री। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा पैंतालीस डिग्री। देखिए यहाँ पर साइन थीटा बराबर दिया हुआ है एक बटे अंडर रूट टू, तो देखिए एक बटे अंडर रूट टू जो है वो साइन में मान होता है साइन पैंतालीस का, तो इसकी जगह पर साइन पैंतालीस लिखा जा सकता है। और उसके बाद फिर देखिए यहाँ पर साइन से साइन कैंसिल कर देंगे, यानी कि यहाँ पर थीटा बराबर पैंतालीस डिग्री हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो सा ऑप्शन है इसका वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है one minus sine square A into one plus tan square A का मान होगा। यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है जीरो, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ वन, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है टू और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है कास ए। तो देखिए इसका मान हो जाएगा वन। देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर देखिए one minus sine square A और into one plus tan square A का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पर one minus sine square A का मतलब हो जाएगा कास स्क्वायर ए, क्योंकि यहाँ पर देखिए कास स्क्वायर ए बराबर one minus sine square A होता है, into one plus tan square A हो जाएगा सेक स्क्वायर ए।
इस तरीके से सेक स्क्वायर ए लिख लेंगे और उसके बाद फिर देखिए यहाँ पर कास स्क्वायर ए हो जाएगा और इंटू यहाँ पर देखिए सेक जो है वो कास का उल्टा होता है तो यहाँ पर one upon cos square A लिख लेंगे सेक की जगह पर और फिर यहाँ पर देखिए कास स्क्वायर ए से कास स्क्वायर कट जाएगा और इस प्रकार से यहाँ पर वन आ जाएगा। तो यहाँ पर इसका जो देखिए बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और उसके बाद फिर अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बेलन के वक्र पृष्ठ का सूत्र होता है। बेलन के वक्र पृष्ठ का सूत्र होता है। देखिए पहला ऑप्शन है टू पाई आर एच, दूसरा ऑप्शन है टू पाई एच, तीसरा ऑप्शन है two pi R H square और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा टू पाई आर एच, यानी कि बेलन के वक्र पृष्ठ का फार्मूला क्या होता है टू पाई आर एच। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है शंकु की तिरछी ऊंचाई होती है। शंकु की तिरछी ऊंचाई होती है। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ एल स्क्वायर बराबर एच प्लस are, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ H square plus R square, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ एल बराबर under root H square plus R square और फिर चौथा ऑप्शन दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए तिरछी ऊंचाई जो होती है शंकु की उसका फार्मूला क्या होता है एल बराबर under root H square plus R square. इसको दूसरे जो है शब्दों में ये भी कह सकते हैं कि एल स्क्वायर बराबर H square plus R square. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है जिस चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म परस्पर समांतर हो उसे कहते हैं। जिस चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म परस्पर समांतर हो उसे कहते हैं। तो देखिए पहला ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ समलंब चतुर्भुज, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ सम चतुर्भुज, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ समांतर चतुर्भुज और चौथा ऑप्शन दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा समांतर चतुर्भुज। देखिए यहाँ पर जो है कहा गया है कि जो है सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म परस्पर समांतर हो। तो देखिए प्रत्येक युग्म अगर समांतर जो है समांतर हो तो उसे क्या कहेंगे, समांतर चतुर्भुज कहेंगे। और सिर्फ एक युग्म यानी कि जो चतुर्भुज होता है उसका सिर्फ एक युग्म जो है समांतर हो तो उसे क्या कहेंगे, समलंब चतुर्भुज कहेंगे। ये विशेष रूप से आप लोग याद रखना। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, यदि तीन मेज और पाँच कुर्सी का मूल्य एक हज़ार है और पाँच मेज और दो कुर्सी का मूल्य नौ सौ सत्तर रुपये है तो एक कुर्सी तथा एक मेज का पृथक पृथक मूल्य होगा। यदि तीन मेज और पाँच कुर्सी का मूल्य एक हज़ार रुपये है और पाँच मेज और दो कुर्सी का मूल्य नौ सौ सत्तर रुपये है तो एक कुर्सी तथा एक मेज का पृथक पृथक मूल्य होगा। यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ कुर्सी एक सौ दस रुपया, मेज एक सौ पचास रुपया और फिर दूसरा ऑप्शन दिया हुआ कुर्सी एक सौ साठ रुपया, मेज एक सौ तीस रुपया और फिर तीसरा ऑप्शन दिया हुआ कुर्सी एक सौ दस रुपया और मेज एक सौ अस्सी रुपया और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है ज्ञात नहीं किया जा सकता।
तो देखिए इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, कुर्सी 110 रुपया और मेज 150 रुपया। देखिए यहाँ पर तीन मेज और पाँच कुर्सी का मूल्य दिया हुआ है और फिर पाँच मेज और दो कुर्सी का मूल्य दिया हुआ है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम मान लेंगे कि माना एक मेज का दाम एक्स रुपया है तथा एक कुर्सी का मूल्य वाई रुपया है। और फिर जो है मान करके क्या करेंगे कि यहाँ पर दो समीकरण बना लेंगे और दो समीकरणों को जो है हल कर लेंगे। और यानी कि किसी भी विधि से आप हल कर लीजिए, चाहे प्रतिस्थापन विधि से और चाहे विलोपन विधि से, और जो x और y के मान निकलेंगे वही जो है कुर्सी और मेज के दाम हो जाएंगे। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को हल किया जा सकता है, यानी कि इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दो अंकों की एक संख्या की दहाई का अंक इकाई के अंक से तीन कम है, यदि संख्या अंकों की जोड़ की चार गुनी हो तो वह संख्या क्या होगी। यदि दो अंकों की एक संख्या की दहाई का अंक इकाई के अंक से तीन कम है, यदि संख्या अंकों की जोड़ की चार गुनी हो तो वह संख्या क्या होगी। तो देखिए यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया हुआ है चौदह, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ पच्चीस, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ छत्तीस और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है ज्ञात नहीं की जा सकती। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा छत्तीस। देखिए यदि दो अंकों की एक संख्या की दहाई का अंक इकाई के अंक से तीन कम है, ये कहा गया है। तो यहाँ पर हमको देखिए सबसे पहले मानना पड़ेगा कि माना इकाई का अंक x है तथा दहाई का अंक y है। उसके बाद फिर एक संख्या मान लेंगे कि जो है संख्या क्या बनेगी फिर, तो देखिए दस वाई प्लस एक्स संख्या बन जाएगी। और फिर यहाँ पर समीकरण बना करके और जो है उसको हल कर लेंगे और एक्स वाई के मान निकाल लेंगे और फिर जो है संख्या में मान रख करके संख्या निकाली जा सकती है। तो इस प्रकार से इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है समीकरण थ्री एक्स प्लस वाई बराबर चार और फिर है देखिए एक्स प्लस टू वाई बराबर थ्री, समीकरण दो है। और इसको कहा गया है कि प्रतिस्थापन विधि से x एवं y का मान होगा। देखिए जब विधि का नाम लिखा हो कि इसको किस विधि से हल करना है तो आपको उसी विधि से हल करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए कहा गया है कि प्रतिस्थापन विधि से हल करना, तो इसको आप विलोपन विधि से हल नहीं कर सकते हैं। अगर आप इसको विलोपन विधि से हल करेंगे तो इसको गलत माना जाएगा। तो इसको आप प्रतिस्थापन विधि से हल कर सकते हैं। प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि बहुत ही अच्छे से बताई गई है। तो यहाँ पर देखिए दो समीकरण दिए गए हैं, इनको आप प्रतिस्थापन विधि से जो है हल करके इनका मान निकाल सकते हैं। तो देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ x बराबर दो y बराबर पाँच और दूसरा ऑप्शन दिया हुआ x बराबर वन वाई बराबर वन, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ x बराबर चार और y बराबर छः और चौथा ऑप्शन दिया हुआ x बराबर दो और y बराबर चार।
तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, x बराबर वन वाई बराबर वन। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र क्या है? वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र क्या है? तो देखिए पहला ऑप्शन है इसका व्यास बटे दो, दूसरा ऑप्शन है टू पाई आर, तीसरा ऑप्शन है पाई आर स्क्वायर और चौथा ऑप्शन है पाई आर क्यूब। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र पूछा गया तो वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर और वृत्त की परिधि का फार्मूला होता है टू पाई आर. तो यहाँ पर इसका जो सा ऑप्शन है ये राइट आंसर हो जाएगा। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्यावन, यदि एक वृत्त का क्षेत्रफल 616 वर्ग मीटर है तो इसका व्यास होगा। यदि एक वृत्त का क्षेत्रफल 616 वर्ग मीटर है तो इसका व्यास होगा। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है चौदह मीटर, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ अट्ठाईस मीटर, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ छप्पन मीटर और चौथा ऑप्शन दिया हुआ एक सौ बारह मीटर। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस मीटर। देखिए यहाँ पर वृत्त का क्षेत्रफल दिया हुआ है यानी कि पाई आर स्क्वायर दिया हुआ है छः सौ सोलह और यहाँ पर देखिए हमको निकालना क्या है, व्यास निकालना है। तो व्यास के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, त्रिज्या निकालेंगे और फिर त्रिज्या का दो गुना कर देंगे तो व्यास निकल आएगा। तो यहाँ पर देखिए आर स्क्वायर को इधर ही रखेंगे और पाई को उधर भेज देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा छः सौ सोलह बटे देखिए हो जाएगा बाईस बटे सात और बाईस बटे सात को देखिए बाईस नीचे रखेंगे और सात को ऊपर जो है गुणे के रूप में ले लेंगे। अब जो है बाईस से क्या करेंगे, इसको छः सौ सोलह को भाग देंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम ग्यारह से इसको काटेंगे तो देखिए ग्यारह दुगना बाईस होता है और फिर यहाँ पर देखिए ग्यारह पचे पचपन हो जाएगा और उसके बाद फिर ग्यारह छक्का छाछठ हो जाएगा और उसके बाद देखिए ऊपर छप्पन आ रहा है और नीचे दो आ रहा है। तो यहाँ पर इसको और अभी सरल किया जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए दो से इसको फिर काट काट देंगे तो कितना आ जाएगा, दो दुन्ना चार और दो अट्ठे सोलह यानी कि अट्ठाईस आ जाएगा। और फिर देखिए अट्ठाईस का सात से गुणा कर लेंगे तो देखिए आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा अट्ठाईस का सात से गुणा करेंगे तो सतवट छप्पन, छप्पन का छः आ जाएगा। और फिर देखिए सात दूनी चौदह और चौदह पाँच उन्नीस यानी कि एक सौ छियानबे आ जाएगा। अब यहाँ पर आर निकालना है तो यहाँ पर देखिए आर का स्क्वायर हटा देंगे तो इधर रूट लग जाएगा यानी कि यहाँ पर आ जाएगा एक सौ छियानबे। और देखिए एक सौ छियानबे का वर्गमूल होता है चौदह, तो यहाँ पर आर बराबर आ जाएगा चौदह। अब देखिए यहाँ पर हमको त्रिज्या नहीं व्यास निकालना था तो यहाँ पर त्रिज्या हमारी चौदह आ चुकी है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है डी बराबर हम निकालेंगे तो डी बराबर होता है टू are और देखिए टू इंटू जो है चौदह कर देंगे यहाँ पर, तो चौदह दूना अट्ठाईस हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल होता है। चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल होता है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो देखिए चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल कितना होता है। पहला ऑप्शन दिया हुआ एक समकोण, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ दो समकोण, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ चार समकोण और चौथा ऑप्शन दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो ये सभी को पता है, कई बार बता चुके हैं कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल चार समकोण के बराबर होता है। तो इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चतुर्भुज की वह दो भुजाएं जिनका एक उभयनिष्ठ अंत बिंदु होता है कहलाती हैं। चतुर्भुज की वह दो भुजाएं जिनका एक उभयनिष्ठ अंत बिंदु होता है कहलाती हैं। तो देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ सम्मुख भुजाएं, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ क्रमागत भुजाएं, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ विकर्ण और चौथा ऑप्शन दिया हुआ उपरोक्त सभी। तो देखिए चतुर्भुज की वह दो भुजाएं जिनका एक उभयनिष्ठ अंत बिंदु होता है उन्हें जो है क्रमागत भुजाएं कहते हैं, यानी कि इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर जैसे देखिए इस तरीके से क्रमागत भुजाएं होती है, तो यहाँ पर देखिए ये जो है ये उभयनिष्ठ बिंदु होता है, तो इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चतुर्भुज के अंतः कोण होते हैं। यहाँ पर देखिए अंत कोण लिखा है तो यहाँ पर अंतः कोण होना चाहिए। चतुर्भुज के अंतः कोण होते हैं दो, तीन, चार, आठ। तो देखिए चतुर्भुज है तो चतुर्भुज में चार अंतः कोण होते हैं। इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ग की भुजाएं होती हैं। वर्ग की भुजाएं होती हैं। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ केवल दो सम्मुख भुजाएं बराबर, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ सभी बराबर, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ सभी असमान और चौथा ऑप्शन दिया हुआ केवल दो आसन्न भुजाएं बराबर होती हैं। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए वर्ग की सभी भुजाएं बराबर होती हैं, आप सभी को पता होगा। देखिए वर्ग इस तरीके से बनता है और इसकी सभी भुजाएं बराबर होती हैं और प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है। तो इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छप्पन, आयत के विकर्ण परस्पर होते हैं। आयत के विकर्ण परस्पर होते हैं। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ लंब, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ बराबर, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ असमान और चौथा ऑप्शन दिया हुआ समांतर। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आयत के विकर्ण परस्पर बराबर होते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ग की चारों भुजाएं होती हैं। वर्ग की चारों भुजाएं होती हैं असमान, समान, तिरछी, केवल दो समान। देखिए अभी पहले क्वेश्चन आ चुका है, वर्ग की चारों भुजाएं समान होती हैं। इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण होते हैं। समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण होते हैं। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ बराबर, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ असमान, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ समकोण, चौथा ऑप्शन दिया हुआ विपक्षी।
तो देखिए समांतर चतुर्भुज के जो सम्मुख कोण होते हैं वो बराबर होते हैं। इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए समांतर चतुर्भुज इस तरीके से बनता है और यहाँ पर इसके जो ये कोण होते हैं सम्मुख वाले, ये आपस में बराबर होते हैं, यानी कि इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चतुर्भुज के प्रकार हैं। चतुर्भुज के प्रकार हैं। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ समलंब चतुर्भुज, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है समांतर चतुर्भुज और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ सम चतुर्भुज और चौथा ऑप्शन दिया हुआ उपरोक्त सभी। तो देखिए इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि समलंब, समांतर और सम ये सारे चतुर्भुज ही हैं और यहाँ पर चतुर्भुज के प्रकार पूछा गया है, तो ये तीनों ऑप्शन सही हो जाएंगे, यानी कि इसका जो द ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आयत एक चतुर्भुज है। देखिए कैसा चतुर्भुज है, समलंब, समांतर, समचतुर्भुज, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए आयत एक समांतर चतुर्भुज है, यानी कि इसका जो बा ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि देखिए इसकी जो भुजाएं होती हैं इस तरीके से होती हैं। देखिए तो यहाँ पर देखिए ये भुजा भी समांतर है और ये भुजा इसके समांतर है, यानी कि इसके दोनों युग्म जो हैं भुजाओं के वो दोनों समांतर हैं। तो इस प्रकार से इसका जो बा ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है समांतर चतुर्भुज के सभी अंतःकोणों का योगफल होता है। समांतर चतुर्भुज के सभी अंतःकोणों का योगफल होता है। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ 90 डिग्री, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ 240 डिग्री, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है 270 डिग्री और चौथा ऑप्शन दिया हुआ 360 डिग्री। तो देखिए इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि पहले भी आप लोगों को बताया गया है कि चतुर्भुज कैसा भी हो, अगर चारों अंतःकोणों का योगफल पूछा जा रहा है तो उसका आंसर 360 होगा, या तो चार समकोण आप कह सकते हैं या तो 360 डिग्री कह सकते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर समांतर चतुर्भुज पूछा गया है, तो यहाँ पर समांतर चतुर्भुज के सभी अंतःकोणों का योगफल कितना हो जाएगा, 360 डिग्री हो जाएगा। तो इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सम चतुर्भुज के कोण होते हैं। सम चतुर्भुज के कोण होते हैं बराबर, समान, समकोण, सम्मुख कोण बराबर। तो देखिए इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सम्मुख कोण बराबर। देखिए सम चतुर्भुज के जो सम्मुख कोण होते हैं वो बराबर होते हैं, क्योंकि देखिए सम चतुर्भुज की चारों भुजाएं तो बराबर होते हैं, लेकिन जब इस तरीके से देखिए बनाएंगे कोई चतुर्भुज, यानी कि चारों भुजाएं बराबर हों, तो इसको हम वर्ग बोलेंगे। और देखिए जब इस तरीके से कोई चतुर्भुज बना होगा मान लीजिए, और उसकी भुजाएं अगर बराबर हैं तो क्या होगा, इसको सम चतुर्भुज बोलेंगे। और यहाँ पर देखिए ये कोण और ये कोण बराबर होंगे और ये कोण और ये कोण बराबर होंगे, यानी कि जो सम चतुर्भुज होता है, सम चतुर्भुज के जो सम्मुख कोण होते हैं वह आपस में बराबर होते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी संख्या के वर्गमूल में केवल दो अंक हैं तो वह संख्या है। किसी संख्या के वर्गमूल में केवल दो अंक हैं तो वो संख्या है। ये क्वेश्चन देख लीजिए 2016 में पूछा गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ एक अंक या दो अंक, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ दो अंक या तीन अंक, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ तीन अंक या चार अंक और चौथा ऑप्शन दिया हुआ चार अंक या पाँच अंक। तो इसका देखिए सा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, तीन अंक या चार अंक। देखिए ये Pawan Series में क्वेश्चन गलत दिया हुआ तो इसको आप लोग जो है सही टिक कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर इसका बा ऑप्शन सही किया गया है, जबकि इसका बा नहीं, इसका सा ऑप्शन सही होगा, तीन अंक या चार अंक। क्योंकि यहाँ पर देखिए वर्गमूल में केवल दो अंक है कहा गया है, तो दो अंक का मतलब देखिए सबसे छोटी जो संख्या होती है दो अंकों की वो होती है दस, और दस का अगर वर्ग करेंगे हम तो दस दहमा सौ होगा और सौ में देखिए तीन अंक होंगे। तो देखिए जो इसका वर्गमूल है तो वर्गमूल में दो अंक से जो है तीन अंक से कम तो हो ही नहीं सकते, क्योंकि सौ हो रहा दस दहमा सौ, तो तीन अंक से तो कम हो ही नहीं सकते हैं। और अगर हम जो है सबसे बड़ी संख्या निन्यानवे का अगर जो है स्क्वायर करेंगे तो उसमें चार अंक भी हो जाएंगे। तो इस प्रकार से इसका जो सा ऑप्शन है वही सही होगा, इसका जो बा ऑप्शन है वो सही नहीं होगा। तो इस प्रकार से इसका जो सा ऑप्शन है तीन अंक या चार अंक ये सही हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन सही तीन बटे आठ का घनमूल है। तीन सही तीन बटे आठ का घनमूल है। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ तीन, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ तीन बटे आठ और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ तीन बटे दो और चौथा ऑप्शन दिया हुआ तीन बटे चार। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा तीन बटे दो। देखिए यहाँ पर आठ त्रिक चौबीस और चौबीस तीन सत्ताईस, यानी कि सत्ताईस बटे आठ हो जाएगा। और फिर सत्ताईस बटे आठ का जो है घनमूल हमको निकालना है, तो घनमूल देखिए सत्ताईस का घनमूल तीन हो जाएगा और जो है आठ का घनमूल दो हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंसठ, एक वर्ग का विकर्ण पाँच अंडर रूट दो सेंटीमीटर हो तो वर्ग की भुजा होगी। एक वर्ग का विकर्ण पाँच अंडर रूट दो सेंटीमीटर हो तो वर्ग की भुजा होगी। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ दस सेंटीमीटर, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ पाँच सेंटीमीटर, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है पाँच अंडर रूट तीन सेंटीमीटर और चौथा ऑप्शन दिया हुआ चार सेंटीमीटर।
तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि देखिए वर्ग के विकर्ण का फार्मूला होता है भुजा अंडर रूट दो, तो यहाँ पर अंडर रूट दो से अंडर रूट दो कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए पाँच बच जाएगा, यानी कि इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कास स्क्वायर थीटा बराबर एक बटे दो तो साइन स्क्वायर थीटा का मान होगा। यदि कास स्क्वायर थीटा बराबर एक बटे दो तो साइन स्क्वायर थीटा का मान होगा। देखिए यहाँ पर कास स्क्वायर थीटा बराबर दिया हुआ, साइन स्क्वायर थीटा का मान ज्ञात करना है। तो पहला ऑप्शन दिया हुआ तीन बटे चार, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ एक बटे अंडर रूट दो और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ under root three by two और चौथा ऑप्शन दिया हुआ एक बटे दो। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखिए कास स्क्वायर थीटा का मान जो है दिया हुआ है कितना, एक बटे दो, तो यहाँ पर कास स्क्वायर थीटा की जगह पर one minus sine square theta लिखा जा सकता है। इस तरीके से one minus sine square theta लिख लेंगे, बराबर हो जाएगा एक बटे दो। और उसके बाद फिर देखिए इस साइन को इधर ले आएंगे और इस एक बटे दो को इधर ले जाएंगे। तो देखिए जब साइन स्क्वायर थीटा को उधर ले जाएंगे तो यहाँ पर देखिए प्लस का साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, क्योंकि इधर माइनस का है तो उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा। और फिर देखिए इसको जब इधर ले जाएंगे तो ये प्लस का है तो माइनस का हो जाएगा, यानी कि वन माइनस एक बटे दो हो जाएगा। और एक में से आधा को घटाएंगे तो यहाँ पर आधा बचेगा, यानी कि एक में से एक बटे दो घटाएंगे तो एक बटे दो बचेगा, यानी कि इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संलग्न आकृति में बिंदु ओ वृत्त का केंद्र है, यदि कोण ए सी बी बराबर चालीस डिग्री तो कोण ए ओ बी की माप होगी। ये क्वेश्चन भी दो हज़ार सोलह में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ बीस डिग्री, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ चालीस डिग्री, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ सिक्सटी डिग्री और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है अस्सी डिग्री। तो फटाफट आप लोग इसका सही आंसर बताइए। तो देखिए इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा अस्सी डिग्री। यहाँ पर देखिए कोण ए सी बी, यानी कि यहाँ पर देखिए ये कोण दिया हुआ है और ए ओ बी की माप ज्ञात करनी है, यानी कि ए ओ बी का मतलब ये कोण हमको निकालना है। तो यहाँ पर देखिए थोड़ी सी रचना कर देंगे, यानी कि ए से जो है बी को इस तरीके से मिला देंगे। तो देखिए जब ए को बी से मिलाएंगे तो ये एक जीवा होगी और एक ही जीवा द्वारा देखिए ये वृत्त पर कोण, ये जो है वृत्त के केंद्र पर कोण बन रहा है और ये कोण जो है वो वृत्त की परिधि पर बन रहा है। तो देखिए एक ही जीवा द्वारा वृत्त के केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण का दो गुना होता है, या कह सकते हैं कि एक ही जीवा द्वारा वृत्त की परिधि पर बना कोण केंद्र पर बने कोण का आधा होता है।
तो यहाँ पर देखिए परिधि पर बना कोण 40 डिग्री है तो केंद्र पर बना कोण इसके दो गुना हो जाएगा, यानी कि 80 डिग्री हो जाएगा, यानी कि इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिमेय संख्या चार बटे माइनस पाँच तथा आठ बटे पंद्रह का भागफल है। देखिए पहला ऑप्शन दिया हो माइनस का दो बटे तीन, दूसरा ऑप्शन दिया हो माइनस का बत्तीस बटे पचहत्तर और फिर तीसरा ऑप्शन दिया हुआ माइनस का तीन बटे दो और चौथा ऑप्शन दिया हुआ माइनस का एक बटे दो। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा माइनस का तीन बटे दो। देखिए यहाँ पर चार बटे माइनस पाँच दिया हुआ है और कहा गया है तथा आठ बटे पंद्रह का भागफल है। तो देखिए भागफल करेंगे तो यहाँ पर भागे आठ बटे पंद्रह आएगा और इसको जब गुणे के रूप में चेंज कर लेंगे तो पंद्रह बटे आठ हो जाएगा, यानी कि पलट जाएगा। और फिर इसको सरल कर लेंगे, यहाँ पर चार दुना आठ हो जाएगा और यहाँ पर देखिए पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा। तो इस प्रकार से माइनस का तीन बटे दो इसका आंसर आ जाएगा, यानी कि इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पासा फेंकने पर प्रतिदर्श समष्टि में अभाज्य संख्या के अवयवों की संख्या है। एक पासा फेंकने पर प्रतिदर्श समष्टि में अभाज्य संख्या के अवयवों की संख्या है। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ दो, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ चार, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ एक और चौथा ऑप्शन दिया हुआ तीन। तो देखिए इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा तीन। देखिए यहाँ पर कहा गया है कि एक पासा फेंकने पर प्रतिदर्श समष्टि में अभाज्य संख्या के अवयवों की संख्या है। तो देखिए प्रतिदर्श समष्टि का मतलब जो एक पासा फेंकने पर जो कुल घटनाएं होती हैं उन्हीं को प्रतिदर्श समष्टि कहते हैं, यानी कि प्रतिदर्श समष्टि का मतलब होता है कुल घटनाएं। तो देखिए कुल घटनाएं कौन कौन सी होती हैं, तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये कुल छः घटनाएं एक पासा फेंकने पर घट सकती हैं, यानी कि एक भी आ सकता, दो भी आ सकता, तीन भी आ सकता, चार भी, पाँच भी और छः भी। तो यहाँ पर देखिए कुल छः घटनाएं घट सकती हैं। अब इनमें कहा गया है कि अभाज्य संख्या के अवयवों की संख्या क्या होगी। तो देखिए ये आपको पता होना चाहिए कि जो एक है वो ना तो भाज्य है और ना तो अभाज्य है, ये आपको पता होना चाहिए, नहीं तो निश्चित रूप से ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए एक को हटा देंगे क्योंकि एक जो है वो ना तो भाज्य है और ना तो अभाज्य है। फिर यहाँ पर देखिए दो जो है वो अभाज्य है, तीन भी अभाज्य है और पाँच अभाज्य है। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर संख्याएं कितनी हो जाएंगी, तीन हो जाएंगी जो कि अभाज्य हैं। और चार देखिए दो से कट रहा है और छः दो से और तीन से कट रहा है, तो इस प्रकार से ये अभाज्य संख्याएं नहीं होंगी। तो इस प्रकार से दो, तीन और पाँच जो है यानी कि तीन संख्याएं जो है वो अभाज्य संख्याएं हो जाएंगी, इनका यानी कि इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है zero point zero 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 eight का घनमूल है। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है जीरो पॉइंट जीरो टू, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है जीरो पॉइंट जीरो टू, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है zero point zero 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 two और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है जीरो पॉइंट टू। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो गलत दिया हुआ, क्योंकि यहाँ पर देखिए चार जीरो लिखे हुए हैं पॉइंट के बाद, जबकि यहाँ पर पाँच जीरो होना चाहिए, यानी कि दशमलव के बाद संख्याएं छः होनी चाहिए। यहाँ पर सिर्फ पाँच संख्याएं दी हुई हैं, इसलिए ये क्वेश्चन यहाँ पर गलत दिया हुआ है। और अगर यहाँ पर एक जीरो और बढ़ा लिया जाए तब इसका जो है बा ऑप्शन राइट हो जाएगा, अन्यथा की स्थिति में क्वेश्चन गलत माना जाएगा। तो इस प्रकार से अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है sine thirty degree upon cos thirty degree का मान है। Sine thirty degree upon cos sixty degree का मान है। तो देखिए पहला ऑप्शन हो जाएगा एक, दूसरा ऑप्शन हो जाएगा एक बटे दो और तीसरा ऑप्शन हो जाएगा एक बटे चार और चौथा ऑप्शन हो जाएगा दो। तो देखिए इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए sine thirty degree upon cos sixty degree कहा गया, तो देखिए साइन थर्टी डिग्री का मान होता है एक बटे दो और साइन सिक्सटी डिग्री का मान भी एक बटे दो होता है। तो इसके बटे में एक बटे दो करेंगे और गुणे के रूप में लाएंगे तो दो बटे एक हो जाएगा और फिर देखिए दो से दो कैंसिल हो जाएगा, एक से एक कैंसिल हो जाएगा, तो इस प्रकार से एक आ जाएगा, यानी कि इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बहत्तर, समीकरण फाइव एक्स बराबर वाई और टू एक्स प्लस वाई बराबर सेवन के हल में y का मान है। समीकरण फाइव एक्स बराबर y और टू एक्स प्लस वाई बराबर सेवन के हल में y का मान है। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए दो हज़ार सत्रह में पूछा गया है। तो देखिए पहला ऑप्शन है सात, दूसरा ऑप्शन है एक, तीसरा ऑप्शन है फाइव और चौथा ऑप्शन है थ्री। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा फाइव। देखिए यहाँ पर फाइव एक्स बराबर वाई दिया हुआ, तो यहाँ से हम क्या करेंगे x की वैल्यू निकाल लेंगे। तो x बराबर देखिए हो जाएगा y अपान फाइव और उसके बाद फिर देखिए दूसरे समीकरण में y अपान फाइव इसका मान रख देंगे, तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा two into y upon five और फिर प्लस वाई बराबर सेवन हो जाएगा। अब यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे तो देखिए two y plus five y और अपान हो जाएगा देखिए फाइव, यानी कि इसका होल बटे फाइव हो जाएगा। और जब बटे में फाइव है उधर ले जाएंगे तो गुणे के रूप में हो जाएगा, यानी कि सतों पच्चे पैंतीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये समीकरण बनेगा। अब यहाँ पर देखिए जो है पाँच और दो को जोड़ेंगे तो पाँच दो सात वाई हो जाएगा और यहाँ पर देखिए पैंतीस है। अब यहाँ पर सात वाई बराबर पैंतीस देखिए आ रहा है, सात वाई बराबर पैंतीस। अब क्या करेंगे, y बराबर पैंतीस बटे सात कर देंगे। तो देखिए सतौ पचे पैंतीस, यानी कि y का मान कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है cot thirty degree upon tan पैंतालीस डिग्री का मान है। Cot thirty degree upon tan पैंतालीस का मान है। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ एक बटे अंडर रूट थ्री और दूसरा ऑप्शन दिया हुआ अंडर रूट थ्री और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ एक बटे दो और चौथा ऑप्शन दिया हुआ दो। तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा अंडर रूट थ्री। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2018 में आया हुआ क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए जो है सीरीज में एक बटे अंडर रूट थ्री को सही टिक किया गया है, जो कि बिल्कुल गलत है, क्योंकि काट थर्टी डिग्री का मान अंडर रूट थ्री होता है और टेन पैंतालीस डिग्री का मान वन होता है। तो देखिए under root three by one लिखेंगे तो क्या होगा, वन का बटे में कोई मतलब नहीं, तो इसका मतलब इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी कि ये ऑप्शन इसका गलत माना जाएगा। तो आप लोग सीरीज में इसका करेक्शन कर लीजिएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी वृत्त का क्षेत्रफल अट्ठासी सौ सेंटीमीटर है। देखिए किसी वृत्त का क्षेत्रफल अट्ठासी सौ वर्ग सेंटीमीटर है, वृत्त की त्रिज्या है। ये क्वेश्चन भी 2018 में पूछा गया है। तो देखिए पहला ऑप्शन है बीस सेंटीमीटर, दूसरा ऑप्शन है सात सेंटीमीटर और तीसरा ऑप्शन है सात अंडर रूट बीस सेंटीमीटर और चौथा ऑप्शन है बीस अंडर रूट सात सेंटीमीटर। तो ये भी क्वेश्चन आप लोगों को रट गया होगा क्योंकि कई बार ये क्वेश्चन हल करवाया गया है। तो यहाँ पर इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो है बीस ऐसा लग रहा है कि करड़ी की घात में लिखा हुआ, तो करड़ी की घात में नहीं लिखा हुआ है। यहाँ पर बीस अंडर रूट सात सेंटीमीटर होगा, यानी कि बीस जो होगा वो गुणे के रूप में होगा, ये आप लोग ध्यान रखना। तो यहाँ पर इसका जो द ऑप्शन है वो सही तो होगा, लेकिन यहाँ पर बीस जो है वो करड़ी की घात में नहीं होगा, बीस जो है वो गुणे के रूप में होगा। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, देखिए किसी वृत्त का क्षेत्रफल दिया हुआ है अट्ठासी सौ वर्ग सेंटीमीटर और त्रिज्या निकालनी है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखिए वृत्त के क्षेत्रफल का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा देखिए अट्ठासी सौ, यहाँ पर देखिए अट्ठासी सौ हो जाएगा। और फिर जो है आर स्क्वायर यहाँ से निकाल लेंगे, तो देखिए आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा अट्ठासी सौ और बटे हो जाएगा बाईस बटे सात, तो यहाँ पर बटे में बाईस लिखेंगे और गुणे में इधर सात हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए जो है बाईस से इसको कैंसिल कर लेंगे तो बाईस चौको अट्ठासी होता, तो यहाँ पर देखिए बाईस चौको अट्ठासी यानी कि यहाँ पर आ जाएगा चार सौ। और उसके बाद फिर देखिए अब क्या करेंगे, आर का स्क्वायर हटाएंगे, तो यहाँ पर देखिए आर बराबर हो जाएगा अंडर रूट चार सौ बचा था और जो है गुणे में सात बचा था, तो ये रूट के अंदर हो जाएगा। अब यहाँ से आर बराबर देखिए जो है 400 का वर्गमूल निकालेंगे तो 20 आएगा, तो इस प्रकार से 20 आ गया और उसके बाद 7 का वर्गमूल निकलेगा नहीं तो ये रूट के अंदर रहेगा, यानी कि यहाँ पर 20 अंडर रूट सात आ जाएगा। तो इस प्रकार से इसका जो द ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है two x square minus x minus one बराबर जीरो के हल हैं। तो देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है वन और माइनस का वन अपान टू, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ माइनस का वन और कामा वन अपान टू, और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ दो और एक, और चौथा ऑप्शन दिया हुआ एक और दो। तो देखिए इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, एक कामा माइनस का एक बटे दो, यानी कि x की जो वैल्यू आएगी वो एक आएगी एक और दूसरी आएगी माइनस के एक बटे दो। तो ये गुणनखंड आप आसानी से कर सकते हो और गुणनखंड करके x के मान निकाल सकते हो। इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चंस बताए गए हैं और ये क्वेश्चन भी आप लोगों को बताया जा चुका है, तो आप लोग इस क्वेश्चन को खुद हल करिए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है संख्या चौदह हज़ार छः सौ इकतालीस के वर्गमूल में अंकों की संख्या है। संख्या चौदह हज़ार छः सौ इकतालीस के वर्गमूल में अंकों की संख्या है। ये क्वेश्चन भी कई बार कराया जा चुका है और ये 2018 में पूछा भी गया है। तो देखिए पहला ऑप्शन है पाँच, दूसरा ऑप्शन है दो, तीसरा ऑप्शन है तीन और चौथा ऑप्शन है चार। तो देखिए इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चौदह हज़ार छः सौ इकतालीस में जो है चौदह हज़ार छः सौ इकतालीस के वर्गमूल में अंकों की संख्या तीन होगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी चतुर्भुज के किन्हीं तीन कोणों का योगफल दो सौ पचासी डिग्री है, चौथे कोण की माप है। तो देखिए आप लोगों को बताया गया है कि चतुर्भुज के चारों अंतःकोणों का योग 360 डिग्री होता है। तो यहाँ पर तीन जो है कोणों का योगफल दिया हुआ, चौथे कोण की माप निकाल सकते हैं। तो 360 में से 285 को घटा लेंगे तो यहाँ पर 75 डिग्री आ जाएगा, यानी कि इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी 2018 में पूछा गया है, कई बार हल कराया जा चुका है। तो ये जो है 75 डिग्री आ जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है परिमेय संख्या माइनस बत्तीस अपान माइनस सौ का सरलतम रूप है। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको सरल कर लेंगे। तो देखिए माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा और उसके बाद फिर देखिए बत्तीस को काट लेंगे चार से, तो देखिए चार बत्तीस हो जाएगा और नीचे सौ को चार से काटेंगे तो देखिए यहाँ पर माइनस बत्तीस बटे सौ दिया हुआ है, तो चार से काटेंगे इसको, पहले माइनस से माइनस कैंसिल कर लेंगे, चार बटे बत्तीस हो जाएगा और ये सौ को काटेंगे तो चार दूना आठ और चार पंचे बीस, यानी कि आठ बटे पच्चीस आ जाएगा। तो इसका जो सा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है Zero point zero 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 one का घनमूल है, यानी कि इसका घनमूल ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए ऐसी संख्या हमको लेना है जिसका घन करने पर इस संख्या के बराबर संख्या आ जाए। तो यहाँ पर देखिए दशमलव के बाद कितने अंक हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः अंक हैं। तो यहाँ पर देखिए दशमलव के बाद जिस संख्या में दो अंक होंगे वही संख्या इसका जो है घनमूल हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जीरो पॉइंट जीरो वन का घन करेंगे तो देखिए जीरो पॉइंट जीरो वन गुणे जीरो पॉइंट जीरो वन गुणे जीरो पॉइंट जीरो वन, यानी तीन बार इसका गुणा करेंगे तो देखिए छः अंकों के बाद दशमलव लग जाएगा, यानी कि इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अस्सी, समीकरण थ्री एक्स बराबर सिक्स और फोर एक्स प्लस वाई बराबर चौदह के हल में वाई का मान है। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया है। तो देखिए पहला ऑप्शन है इसका छः, दूसरा ऑप्शन है चार और तीसरा ऑप्शन है दो और चौथा ऑप्शन है आठ। तो देखिए इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए तीन एक्स बराबर छः दिया हुआ तो यहाँ से x की वैल्यू निकाल लेंगे तो x की वैल्यू निकलेगी दो और उसके बाद फिर दूसरे समीकरण में रख लेंगे और y का मान निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए जो है x की वैल्यू दूसरे समीकरण में रखेंगे दो, तो यहाँ पर देखिए चार दूना आठ हो जाएगा, आठ प्लस वाई बराबर चौदह हो जाएगा और फिर y बराबर चौ देखिए y बराबर चौदह माइनस आठ कर लेंगे तो आठ छः चौदह होता है, यानी कि y का मान छः आ जाएगा, यानी कि इसका जो आ ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है sine sixty degree upon cos thirty degree का मान है, sine sixty degree upon cos thirty degree का मान है। तो देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है इसका एक बटे दो, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ एक, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ एक बटे चार और चौथा ऑप्शन दिया हुआ दो। तो देखिए साइन सिक्सटी डिग्री का मान होता है under root three by two और यहाँ पर देखिए कास थर्टी डिग्री का मान बटे में है तो इसका मान भी होता है under root three by two. तो यहाँ पर देखिए इसको पलट देंगे, यानी कि गुणे के रूप में ऊपर लाएंगे तो हो जाएगा two upon under root three. तो यहाँ पर अंडर रूट थ्री से अंडर रूट थ्री कट जाएगा, दो से दो कट जाएगा, तो इसका जो मान है वो कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, यानी कि इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और इसका जो है लास्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर देखिए ये बयासी नंबर क्वेश्चन है, सात की पावर एक बटे पाँच बटे सात की पावर एक बटे तीन का मान है। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया है। तो देखिए पहला ऑप्शन है इसका सात की पावर दो बटे पंद्रह। देखिए यहाँ पर सात सही दो बटे पंद्रह लिखा हुआ है, लेकिन देखिए जो है ये सब पावर में लिखा हुआ है, लेकिन जो है यहाँ पर सात ऐसा लग रहा है कि जैसे सात सही दो बटे पंद्रह लिखा हुआ, तो इसको आप लोग पावर में कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है सात की पावर दो बटे पंद्रह, दूसरा ऑप्शन है सात की पावर माइनस दो बटे पंद्रह, तीसरा ऑप्शन है सात की पावर एक बटे पंद्रह और चौथा ऑप्शन है सात की पावर तीन बटे पाँच।
तो देखिए इसका जो बा ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सात की पावर माइनस का दो बटे पंद्रह। यहाँ पर देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर जो है सात की पावर एक बटे पाँच बटे सात की पावर एक बटे तीन दिया हुआ, तो गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, यानी कि जब बेस समान हो तो गुणा में घातें जुड़ जाती हैं और भाग में घातें घट जाती हैं। तो यहाँ पर भाग हो रहा तो घातें घट जाएंगी, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा सात की पावर एक बटे पाँच और माइनस जो है एक बटे तीन, इस तरीके से कर लेंगे और फिर एलसीएम लेंगे तो सात की पावर कितना हो जाएगा, देखिए तीन माइनस पाँच हो जाएगा और बटे पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा। और फिर देखिए यहाँ पर सात की पावर देखिए पाँच में से तीन जाएगा तो माइनस का दो बचेगा और बटे में हो जाएगा पंद्रह। तो इस प्रकार से इसका जो बा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सात की पावर माइनस दो बटे पंद्रह। तो इस प्रकार से आज के सारे क्वेश्चन समाप्त होते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।